बॉलिवुट के इंसलिबिटीज की मौत आज भी बना है गहरा राज शुशान सिंग राजपुत 2020 में शुशान सिंग राजपुत की लाश उनके बेटरूम में पंक्खे से लटकी हुई मीडी थी उनकी मौत को पहले सियुसाइड माना गया फिर मर्डर कहा जाने लगा आज भी उनकी मौत की गुत्ती सूलच नहीं पाई है 2013 में 25 साल की जिया खान ने अपने घर में फासी लगा ली थी उनकी कमरे में 6 पन्नों का एक सियुसाइड नोट मिला था जिसके बाद शक्की सुई जिया की कथिद बॉइफिर्ण सूरच पांचोली की तरफ घुमबा रही थी हाली में उन्हें आरोपोग से बरी कर दिया गया है दिव्य भारती महस 19 साल की उम्र में दिव्य भारती ने मौत को गले लगा लिया था कुछ का कहना था कि वो नशे में थी और पाचवी मंजिल से गेड़ कर उनकी मौत हो गई जबकि अन्या का कहना है कि किसी ने उन्हें शराब पिलाई और फिर पाच्वी मंजिल से उन्हें धक्का दे दिया परविन बाबी अट्रस ने अपने करियर में कई सुपहिट फिर्में दी है कहा जाता है कि वो पैरनोईड सीजोफ्रेनिक से पीडि थी दोहसा पाच में उनका निदन हो गया था वो अपने घर में अक्केली थी जब उनकी मौत हो गई थी श्री देवी श्री देवी के पोस्ट मोटम रिपोर्ट में उनकी मौत का गारण दुरगापनावस दुपता हुआ बताया गया है हाला कि उस राद वास्तव में क्या हुआ होगा ये एक अंसुलच रहस्य बनकर रहे गया है गुरुदत कई क्लासिक फिल्मों का हिस्सा रहे गुरुदत 1964 को मुंबई में अपनी किराय के अपार्टमें में बिर्थ पाई गयते कहा जाता है कि वो शराब में नीन की गोलिया मिला कर ले रहे थे लेकिन ये पता नहीं चल पाया कि उनकी मौत आत्मात्य थी या फिर एक्सिडेंटल तो दोस्तों इसको लेकर क्या है आपकी राए कमें सेक्शन बताना बिल्कुर भी न भूले और हमारे चानल को जरू सब्सक्राइब करें